हलो एवरिवन पिछले अपिसुज़ में मैंने आपको सेर करवाई थी काटमादू सिटि के टॉप 9 प्लेसेज की इस अपिसोज़ में मैं लेकर आया हूँ काटमादू सिटि के आजपास की टॉप 10 प्लेसेज जहां आप एक या दो या तीन घंटे का ट्रैवल टाइम करके पहुंच सकते हैं इसमें शामिल है भक्तापूर दरबार माउंटें ट्रैकिंग लवर्स के लिए है नगर कोट चिसा पानी धूली खेल ककनी लाकूरी भांगंग कुलेखनी नमबुधा और पनौटी तो चलिए शुरू करते हैं मैं हूं केंपिंग ट्रैवलर इंडिया और यह है मेरे लिस्ट आफ टॉफ टैन प्लेसिस तुवजिट नियर काटमांडू नमबर दस पर है भक्तापूर दरबार थामिल से भक्तापूर बस्टॉप से आपको डाइरेक्ट बस मिलेगी एक घंटे में आप 30 नेपाली रुपे खर्च करके पहुंच जाएंगे भक्तापूर टिकेट प्राइस सार्ख कंट्री टूरिस के लिए हैं 500 नेपाली रुपे और यूरोपियन टूरिस के लिए हैं 250 डॉलर्स करीब करीब 5-10 एकड में फैला हुआ है भक्तापूर दरवार स्क्वेर तरिया मंदिर को देखेंगे तो एक ही पेट की एक ही तरने का प्रियोग करके बनाया गया माना जाता है नेटर पोलर टेमपर पगोड़ा शेली का पांच स्टोरी च्टवाला मंदिर है इस खुबसूर्ती से गड़े गई इमारत को सब से उचे पगोड़ा के रूप में द से अधिक उचाए परस्थी थे 55 विंडो पैलेस 55 विंडोस का महल दर्बार स्क्वेर की भव्य सरंचना में से एक है चुंकि क्योंकि इसमें 55 खिड़किया बनाई गई है इसलिए इसे पैलेस और 55 विंडोस कहा जाता है भकतापूर दर्बार स्क्वेर में ही आपको देखन को मिलेगी सिधा पौकरी सिधा पौकरी भकतापूर में पहले टाउन गेट के करीब स्थीत है यह सुंदर मानव निर्मित तालाब है यह 70 मिटर लंबी और तीन मिटर गहरी जी यह कहीं लोगों के लिए पसंदीता हैंग आउट प्लेस है भकतापूर स्क्वेर घुबने के पाद आप साड़े 5 किलर मिटर दूर आटो करके चंगु नारान मंदिर जा सकते हैं चंगु नारान मंदिर सबसे पुराने मंदिरों में से एक है मंदिर सुंदर पथर और लगड़े की नकाशी से बनाया है यह सामान्य नेपाली आर्किटेक्टर में बनाया गया है जिसे ना तो सिखर सहली और ना ही पकोला सहली के रूप में वर्नित किया जा सकता है पहाड़ी पर स्थित चंगु नारान मंदिर पहुचने पर आप खुद को चंपक के पेड़ों से घिरा हुआ पाएंगे आप देखेंगे कि मंदिर के आंगन में विविन देवताव के साथ मूर्तियों भी रखी हैं आप देखेंगे कि मंदिर के चार परविश्द्वारों पर लाइफ साइजड एनिमल्स की एक एक जोड़ी है जो उनकी रखवाली करती है टॉप 10 प्लेश सिस्टिंग विट नियर पैट मंडू में नमबर आठ पर है धुली खेल अगर आप ट्रेकिंग हाइकिंग और कैम्पिंग के शौकीन है तो धुली खेल और आने वाले कुछ और टूरिस्ट डेस्टिनेशन आपके लिए हैं काट मंडू सेटी से सिर्फ 31 किलोमेटर की दूरी करीब एक से तेर गंटे की दूरी पर और भक्तापूर से सिर्फ साड़े सोला किलोमेटर यानि के तीस से चालिस मिनट की दूरी पर है धुली खेल यहां का टेंपरिचर दो से लेकर 29 डिग्री सेल्चियस के बीच रहता है जाने का सबसे बड़िया समय है मार्च से मई और फरवरी से सप्टेमबर जाने के लिए लोकल टेक्सी पॉब्लिक बस और प्राइवेट कार्स अविलबल हैं फैमिली और फ्रेंड्स के साथ जाएए और कम से कम एक रात रुखने का प्लान करके जाएए धुले खेल 1550 मिटर की उचाई पर स्थित है और नेपाल के कुछ सब से खुबसूरत हुल स्टेशन में से एक है हिमाले के कभी न भू जरूर जाना चाहिए यहां से आपको लांग तांग गोरिशंकर और नुम्बूर परवट सिंखला के खुबसूरत नजारों को देखने का मुका मिलेगा भीर कम है और कभी ना भूलने वाली यादों के बीच यहां के खुबसूरत मंदिरों के लिए आपको धुलिखिल जर शहर है काटमांडू सिखी से 32 किलमेटर भक्वतापूर से सिरफ 19 किलमेटर और धुली खेग से सिरफ 12 किलमेटर की दूरी पर पनोटी शहर स्थित है अपने वक्त में पनोटी एक कॉमर्शल सिटी हुआ करता था लेकिन आज कल यह कंपरिटिवली ज्यादा शांत है ब्रहम वनेबती की पवित्र नदी से निकला हुआ माना जाता है यहां के लोगों का मुख्य व्यवशाय मेटल का काम और खेती करना है यहां हम कृषी पर आधारित संस्कृति और जिवन शैली को देख सकते हैं नमबर छे पर है लकूरी भांगांग लकूरी भांगांग एक हिल स्टेशन है काटमांडू सिटी से सिरफ 15 किलम्टर की दूरी पर होने की वज़े से लकूरी भांगांग परिवार के साथ पिक्निक का मज़ा लेने वालों के लिए फेवरिट स्पॉर्ट बन गया है यहां आपको पेरागलाइडिंग, ट्रेकिंग, हाइकिंग और साइट सींग जैसे एडवेंचर स्पोर्स एक्सपीरियंस करने का मौका मिलेगा आप यहां एक दिन या दो दिन की ट्रिप का प्लैन करके जा सकते हैं सर्दियों में यहां बरफ गिरती है और गर्मियों में टेंप टेक्सी करके या फिर शेड वैन लेकर जा सकते हैं टॉप टैन प्लेसिस टू विजट नियर काटमंडो के लिस्ट में नमबर पांच पर है नमबुथा काटमंडो सिटी से करीब करीब 46 किलोमेटर दूर और भकतापूर से 28 किलोमेटर पनोटी चौक बस्टॉप से 10 किलोमे जो 250 से जादा बोध विक्षो का घर है इस मॉनिस्ट्री का नात्रंगू तांशी यंग्स्टे मॉनिस्ट्री से संबंद वताया जाता है जो आम जनता के लिए सिरफ शरीवार के दिन खुली होती है बाके दिन पबले के लिए एंट्री बंद है सिरफ स्पेशल पर्मिशन लेकर ही एंड्रे पॉसिबल है इस जगह का आर्किटेक्चर और एंबियंस आपकी अंतरात्मा को शांत करने में सक्षन है फैमली के लिए अच्छी जगह है एक दिरिन खा एक दिन की ट्रिप प्लान करके आएए मोसम जादे तुर सुहाना रहता है टेमपरिचर पंदरा से पर्चिस्टिफ वी सिल्चिस के बीच रहेगा जाने के लिए बस और प्राइवेट कार की सुविधा उपलब्ध है नमबर पाँच पर है नगर कोट काटमांडो सिटी से करीब करीब 30 किलोमेटर और भकतापुट से 12 किलोमेटर दूर है नगर कोट क्या है 2150 मिटर के उचाई पर स्थित है यहां आपको एक रात रुखने का प्लान करके जाना चाहिए क्योंकि यह जगह फेमस है संसेट और स सन्राइज देखने के लिए मौंटेन रींज का पैनारमिक म्यूस वच हवा सुहाना मौसम आपकी ठकान को दूर करके आपको फिर से एनरजी से भर देंगे आप अपने आपको तरुताजा महसूस करेंगे अगर आपके पास टाइम कम है और काटमांडू से ज़्यादा दू हमारे लिस्ट में नंबर चार पर है चिसा पानी एडवेंचर पसंद करने वाले टूरिस के लिए यह परफेक्ट शॉट ट्रिप है जो आपको ट्रैकिंग करते हुए हमाले के चीव जंतुरों और बरसपती को करीब से देखने समझने का मौका देता है मन को लुभाने वाले हरे बरे घांस के मैदान, बड़े बड़े पहाद और सपनों की दुनिया में होने का एहसास देता है चिसा पानी का यह छोटा सा ट्रैक आपको शिवकुरी नेशनल पार्क और उसके आसपास के टॉपिकल जंगल में लेकर जाएगा जो काटमांडू सिटी में पीने के पानी की सप्लाई का सबसे बड़ा शोट है करीब करीब देड़ घंटे की चड़ाई के बाद आप चिसा पानी पहुंचाएंगे जो के काटमांडू से बाहर अपको यहां जाने के लिए सीवेगा जाएगे टॉप 10 प्लेसिस टो विजट नियर काटमांडो के लिस्ट में नमबर दो पर काकनी काटमांडो से करीब करीब 22 किलोमेटर की दूरी परस्तित है जो घर है तमांग समु के लोगों का समुद्र तल से उचाई है अपनों के साथ वक्त बिखाने और विजट करने के लिए काकनी काटमांडो के पास के कुछ सबसे जादा और सबसे बढ़िया टोविस प्लेसिज में से एक है धौलगिरी गनेश हिमाल और अंपूरना मौंटेंस के शांदार नजारे आपको मधमुर्द करने के लिए काफी है और आपका रोम रोम आपको यहां आने के लिए सुक्र गुजार होगा थाई एरलाइन्स क्रेश जो 1992 में हुई थी जिसमें 113 लोग मारे गए थे उनकी या यहारे तक छू जाएंगी स्नोफॉल के बाद आपको यहीं पर स्कीन करने का मौपा भी मिलेगा के नमबर एक पर है कुलेखनी काटवंडू से करीब करीब पचास किलम्टर की दूरी पर सित ये हिल स्टेशन एडवेंचर और नेचरल खुबसुक्ती पसंद करने वालों के लिए जन्मत है कुलेखनी में एक फेमस हाइड्रो पावर डैम है जिससे बनी हुई लेक में बो अचंबीद कर देने वाले जर्णी इसे नेपाल की धर्टी पर स्वर्ट जैसा बना देती हैं और आप यहां बर्बसी बंधे से जाते हैं हजारों की संख्या में छोटे-छोटे स्थूपाज पूरे रास्ते आपको दिखेंगे जब आप वर्ल्ड फेमस मॉनिस्ट्री और सेक्रेट केव यानि सेक्रेट कुफा की तरफ जा रहे होंगे यहां आप बोटिंग, स्वेमिंग, बॉकिंग, नेचर वोक, साइट सींग का मजा ले सकते हैं कम से कम दो दिन का प्लान करके आना बेहतर होगा तापमान तीन से पच्चिस डिक्री से बीच रहता है और आने क आपको टॉप टेन प्लेशिस टो वजिट नियर काटमांडो की यह दस पसंद आई होगी देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको यह सारी चान करी अपने दूस्तों के साथ शेयर करना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए थैंक्यू सो मच मैं